शैतान तोता दोस्तों ये है लगू कथा चोटी सी है गयनों स्टोरी उमीद करताओं को पसंदाएगी मैं राजीव शर्मा स्टोरी राइटर स्टोरी टेलर एक 32 साल की महिला दिखने में अच्छी कासी कुबूरी में दिखती थी अपने आफिस जाने के लिए बस्टॉप की तरफ जाती थी वॉक करके और रास्ते में एक चोटी सी मार्केट पड़ती थी पिछले दो तीन दिन से जब वो एक दुकान के सामने से गुजरती तो उसको आवाज आती हलो मोतरमा आप बहुत बश्चूरत है अब महिला को दो तीन दिन तो समझे नहीं आए पहले तो यह आवाज कहां से आरी है किसको वारी काौन बोह रहा है जो कुछ रहा है को अब खोल कि दोड जरा लेकिन वही समय रोजहना का और रोजहना वही डाईलॉग पीछे से कहां से आता अब औरत को थोड़ा अच्छा ने चकत थी चौथे दिन इस बार वो बहुत ज़्यादा मान की चकती थी कि अब वो फिर से आवाद आएगी उसी वक्त पर और इस बार उसने सोचा कि चाहे वो अगली वैस पकड़े है लेकिन इस बार उसकी तहकीकात करकी जिरूर रहेगी कि अब उस दुकान के सामने से गुजरते हुए इस रोज थोड़े कदम धीर कर लेती है और वो ही आवाज आती है हलो मोदर्मा आप दुनिया की सबसे खुशूरत सबसे बत्सूरत और थे आपकी बार उप रटके देखती है और देखती है आवाज एक दुकान के अंदर से आ रही है दुकान के अंदर जाती है देखती है बिलकुल उसके दरवाजे पर ये एक पिंजरा है जिसके अंदर टोता बंद है अब हो समझ जाती है तोता बोल रहा है कुछ बोलती है अगले दिन फिर वहां से निकलती है और अब की बाद टक्टे के लगाए पिंजरे की तरफ देख रही है और तोता उसके सामने नजरों के सामने ये बोलता है हलो मुतरवा आप दुनिया की सबसे बद्सूरत महिला है उसको अब बहुत तैश चाता है वो सिधा दन दन आते हैं दुकान के दर गुस्ती है दुकान के मालक को बलाती है और कहती है ये तोता बत्तमीज है बत्तमीज ही कर रहा है मेरे साथ पिछले एक अक्ते से वो पूरा किस्सा बयान करती है उसको कहता है मैडम आप निश्चिद रहे अब ये तोता आपके साथ कोई बत्तमीजी नहीं करेगा ये मेरा पाल तोता है रोड़ भरी हो वो निश्चिद उपे चली आती है आगले दिन फिर वही वक्त वही वाज हलो मोतरमा आगे कुछ नहीं बोलता है वो खड़ी हो जाती है उसको बोलती है येस कुछ नहीं है हाँ बोलो क्या बोलना चाहरे हो आप तोता कहता है आप जानती हो तो दोस्तों काने या सवाब करता हूँ उमीद करता हूँ आप लाइक करेंगे मेरे चैनल राजीव किश्कंदा को सब्सक्राइब करेंगे धन्यवाद ठीकल राजे अे जरीवाद